तो hello friends and welcome to my youtube channel. तो आज हम पढ़ने वाले cannizzaro_reaction क्या है और उसका मैकेनिज्म, ठीक है, एग्जाम्पल के साथ। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। When aldehyde 2 moles with no alpha hydrogen undergo oxidation and reduction reactions to give a mixture of salt of carboxylic acid and alcohol in the presence of conc NaOH और KOH is called cannizzaro_reaction. cannizzaro_reaction क्या है? जब दो मोल्स ऑफ अल्डिहाइड जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है वो ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन में जा करके साल्ट देगा कार्बोक्सिलिक एसिड का और अल्कोहल देगा कॉन्क NaOH और KOH के प्रेजेंस में, जिसको हम cannizzaro_reaction बोलते हैं। ये रिएक्शन को क्या भी बोलते हैं, डिसप्रोपोर्शनल रिएक्शन भी बोला जाता है। कीटोन्स जो होता है वो cannizzaro_reaction नहीं देता है। एग्जाम्पल की बात करें तो दो मोल्स फॉर्मल्डिहाइड का रिएक्ट कर रहा है कॉन्क NaOH के प्रेजेंस में, तो ये क्या दे रहा है, सोडियम फॉर्मेट साल्ट दे रहा है कार्बोक्सिलिक एसिड का और अल्कोहल दे रहा है मिथेनॉल का। यही है cannizzaro_reaction. दूसरा एग्जांपल की बात करें तो दो मोल्स ऑफ बेंजल्डिहाइड जो है रिएक्ट कर रहा है कॉन्क NaOH के प्रेजेंस में, तो ये क्या दे रहा है, बेंजाइल अल्कोहल दे रहा है और सोडियम बेंजोएट जो कि साल्ट है और ये अल्कोहल है, ठीक है ना। अब मैकेनिज्म समझते हैं। जो मैकेनिज्म होता है cannizzaro_reaction का वो तीन स्टेप में होता है। तो हमने दो एग्जांपल देखे, एक फॉर्मल्डिहाइड वाला और एक बेंजल्डिहाइड वाला। तो हम मैकेनिज्म देखते हैं बेंजल्डिहाइड का, जो दूसरा एग्जांपल था उसका मैकेनिज्म देखते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं। क्या है mechanism of the benzaldehyde जो है कॉन्क NaOH के साथ जो गिवन बिलो नीचे दिया हुआ है। ये जो है तीन स्टेप में होता है। स्टेप वन में क्या होता है, attack of O H minus ion on the carbonyl carbon. जो ओ एच माइनस आयन जो है बेस का, वो क्या करेगा, कार्बोनाइल कार्बन पे अटैक करेगा और उसके साथ अटैच हो जाएगा। जैसे कि बेंजल्डिहाइड ये हो गया और ये ओ एच माइनस आके यहाँ पर इस कार्बन के साथ जुड़ जाएगा, तो ये ओ एच हो गया और इस पे जुड़ गया तो ये चार कार्बन के साथ चार ही वैलेंसी होता है, तो ये चार वैलेंसी तो हो ही गया। ये जो ऑक्सीजन के पास दो डबल बॉन्ड था वो एक सिंगल बॉन्ड किस पे चल जाएगा, ऑक्सीजन पे चल जाएगा और इसीलिए इस पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। ये इंटरमीडिएट ए या इसको हम एनायन भी बोलते हैं। ये हो गया आपका स्टेप नंबर वन। स्टेप नंबर टू देखते हैं क्या है, हाइड्राइड आयन ट्रांसफ़र। अब स्टेप नंबर टू में क्या होगा, जो बना था इंटरमीडिएट या ए वो क्या करेगा, दूसरा मोल्स बेंजल्डिहाइड के साथ रिएक्ट करेगा और क्या दे देगा, बेंजोइक एसिड और एनायन। ये जो हाइड ये जो हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन इस पे अटैच अटैच कर अटैक कर रहा है और क्या दे रहा है, C six H five C H two O minus. क्या दे रहा है, एनायन दे रहा है, क्योंकि ये सी सिक्स एच फाइव यहाँ पहले से ही है। ये एच जो हाइड्रोजन था ये इस पे अटैक करके क्या होगा, ये सी एक हाइड्रोजन इसके पास है तो सी एच टू हो गया, ये हाइड्रोजन एक आके सी एच टू हो गया और ये ओ जो इसके पास एक डबल बॉन्ड था वो उस पर चल जाके ये क्या दे देगा, C six H five C H two O minus.
और ये जो हाइड्रोजन, ये जो कार्बन था, ये कार्बन पे क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ आ जाएगा, क्योंकि कार्बन के पास चार बॉन्ड होता है। तो ये दे देगा C six H five single bond C double bond O O H, यानी कि बेंजोइक एसिड। ठीक है, अब स्टेप नंबर तीन में क्या होता है, एसिड बेस रिएक्शन। जो बेंजोइक एसिड बना था वो बेंजोइक एसिड, जो एनायन यहाँ बना था सेकेंड स्टेप में वो, और सोडियम बेस तो हमने यूज कर लिया, ओ एच माइनस आयन तो यूज कर लिया। अब एन ए प्लस आयन क्या करेगा, तीनों रिएक्ट करेगा और क्या दे देगा, सोडियम बेंजोएट दे देगा और बेंजाइल अल्कोहल दे देगा। ठीक है, C six H five C double C double bond O O इधर का ओ, और ये एच हट जाएगा, ये एच आ जाएगा इसके साथ, तो ये होगा बेंजाइल अल्कोहल, और ये सोडियम आ जाएगा इसके साथ, ये हो गया सोडियम बेंजोएट। ये आपका हो गया cannizzaro_reaction और उसका मैकेनिज्म। अब एग्ज़ाम में क्या होता है, कभी कभार सिंथेटिक एप्लीकेशन भी पूछ देता है। Synthetic write cannizzaro_reaction with mechanism along with their synthetic application. तब सिंथेटिक एप्लीकेशन भी देख लेते क्या है। ठीक है, अब इसमें जो हम देखें cannizzaro_reaction में अल्कोहल बन रहा था और साल्ट बन रहा था। अब सिंथेटिक एप्लीकेशन वही होगा जो बन रहा है, तो उसके सिंथेटिक एप्लीकेशन देखते हैं। Both alcohols and organic acids produce are well known for their biological action. जो बना है अल्कोहल और ऑर्गेनिक एसिड्स, उसके बहुत सारे यूजेस होते हैं बायोलॉजिकल एक्शंस में, वो देखते हैं क्या क्या है। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़, वो जो बना था साल्ट और अल्कोहल, उसका क्या होता है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होता है। प्रिजर्वेटिव्स फॉर फूड यूज होता है, प्रिजर्वेटिव्स खाना को uh, उसको जोगाया रखता है कि बैक्टीरिया आके ना उसको ख़राब करे, एज ए प्रिजर्वेटिव भी यूज़ होता है। फार्मास्यूटिकल भी यूज़ होता है, local application as antiseptics, antiseptics में भी यूज़ होता है। और जो अल्कोहल जो होता है use in the preparation of hand sanitizer as it have anti microbial properties. जो अल्कोहल बना था, हम लोग को मालूम है कोरोना टाइम में क्या होता है, सैनिटाइज़र यूज़ कर रहे थे, उसमें क्या होता है, अल्कोहल्स होता है जो बैक्टीरिया को मारता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़। तो आज का वीडियो ये cannizzaro_reaction ख़त्म होता है। आपको ये वीडियो पसंद आया होगा आशा करते हैं, तो आप वीडियो को like, comment, share and subscribe करिए, और जिसको ज़रूरत ज़रूरत है उसको फॉरवर्ड करिए या शेयर करिए। नोट्स टेलीग्राम पर से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि अबाउट सेक्शन में दिया गया है, या तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, थैंक यू।